नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। तो एक बार मैं फिर से आ गई हूँ आप सबके लिए बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी लेकर, और आज मैंने बनाया है chole bhature. नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाए, ये ऐसी एक रेसिपी है और आज हमने बनाई है। इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि एकदम ढाबा स्टाइल ठेले वाले जैसे आप छोले कैसे बनाएं, और इसी के साथ मैं आपको बताऊंगी कि फूले फूले भटूरे एकदम सॉफ्ट वाले आप कैसे बनाएं। तो ये दोनों चीज़ें मैं इसी वीडियो में बताऊंगी, तो एंड तक ज़रूर जुड़े रहिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने छोले ले लिए हैं, इसे मैंने ओवरनाइट भिगो के रख दिया था। ये एक कप छोले हैं जिसे मैंने ओवरनाइट भिगो के रख दिया था। अब आप चाहें तो इसे छः से सात घंटे भी आप भिगो सकते हैं। तो इसे हम पहले सबसे पहले कुकर में डाल देंगे। तो इस तरह से थोड़े से पानी के साथ मैं सारे छोले डाल रही हूँ। तो आप देख सकते हैं छोले डाल दिए हैं। अब इसके अंदर थोड़ा सा और पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसमें डालेंगे आधी चम्मच बेकिंग सोडा। अब इसमें डालेंगे आधी चम्मच नमक। अब कुकर का ढक्कन इस तरह से दे देंगे। आप देख सकते हैं हमने दे दिया है और इसे हम चार सीटी आने तक पका लेंगे। अब जब तक छोले पक रहे हैं हम बनाएंगे भटूरे का आटा, क्योंकि हमें इसे रेस्ट देना है। तो उसमें क्या-क्या चाहिए हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया दो कप मैदा, चार चम्मच सूजी, चार बड़े चम्मच सूजी ली है। फिर मैंने यहाँ पे लिया आधी चम्मच चीनी। यहाँ पे फिर मैंने लिया है नमक, स्वाद अनुसार मैंने नमक लिया है। फिर मैंने यहाँ पे लिया है तीन से चार चम्मच तेल और तीन से चार चम्मच दही। तो चलिए आटा हम लगाते हैं। तो सबसे पहले इस तरह से एक बाउल ले लीजिए और उसमें सबसे पहले मैदे को डाल दीजिए। ये दो कप मैदा है, इसमें डालेंगे चार चम्मच सूजी। सूजी डालने के बाद इसमें डालेंगे चीनी। चीनी डाल दिए। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब सबसे पहले इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि सारी चीनी ये सब हमने डाला है वो अच्छे से मिल जाए मैदे के अंदर। अच्छे से मिला ली है। अब इसमें हम डाल देंगे तेल। तो ये करीब तीन से चार चम्मच तेल है वो डाल देंगे और दही भी डाल देंगे। ये भी करीब तीन से चार चम्मच दही है। अब इसे अच्छे से हम मिलाएंगे। तो आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा आपको मसलते जाना है और इसे अच्छे से मिलाते जाना है। एकदम आज आपको मैं बताऊंगी कि ये भटूरे आप किस तरह से एकदम सॉफ्ट वाले बनाएं और इसे हमें रेस्ट देना है, तभी हम छोले पक रहे हैं तो इसका हम आटा लगा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा करके हमने अस-, अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। अब क्या करेंगे, एकदम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे।
आपको ध्यान रखना है, एक साथ पानी नहीं डालना है। यह आटा भले हमें नरम गूंदना है, पर आप ध्यान रखिएगा कि एक साथ पानी बिल्कुल भी नहीं डालें। पहले आपने देखा एक छोटी कटोरी मैंने पानी डाला है और अच्छे से आटे को गूंदती जा रही हूँ। अब दूसरी कटोरी इस तरह से पानी डालूँगी और फिर से आटे को आपको गूंदना है। आपको ये आटा नरम ही गूंदना है, पर फिर भी आपको थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालना है, क्योंकि दही में भी पानी का मॉइस्चर होता है। तो इसलिए पहले आप दही डालें तो अच्छे से इसे मिला लें, जितना दही से आटा गूंदता है, भले तीन से चार चम्मच दही है, फिर आप थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और आटा गूंदें। तो आप देख सकते हैं मैंने दो बार पानी डाल दिया है। अब ये मैं तीसरी बार डाल रही हूँ वही छोटी कटोरी से, और आटा आप देख सकते हैं अच्छे से गूंदना शुरू हो चुका है। इसे अच्छे से हम मसलते जाएंगे और इसे गूंदते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा आटा एकदम तैयार हो चुका है। अभी आप देख रहे हैं कि हाथ में बहुत ही चिपक रहा है, पर जैसे जैसे आप इसे मसलेंगे आटे को, आपके हाथ से आटा एकदम निकलता जाएगा। तो इस तरह से मसलते जाना है और ये देखेंगे कि थोड़ा-थोड़ा करके यह आटा आपके हाथ से एकदम से निकलता जाएगा। तो आप मसलते जाइए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से मसल लिया है और ये हाथ से भी निकल चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच तेल लगाएंगे और फिर से थोड़ा इसे मसलेंगे। तो आप देख रहे हैं कि अभी ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है हाथ में। एक चम्मच जितना ही तेल लगाए और इसे थोड़ा इस तरह से मसल ले। तो आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से मसल लिया है। अब इसे ढककर हमें आधे से एक घंटे तक रख देना है। अगर आप इसे ज़्यादा देर रखते हैं तो सही है, अगर इतनी देर भी रखते हैं तो भी सही है। अब आप देख सकते हैं हमने आटे को रख दिया है और हमारे छोले पककर भी तैयार है। हमने आपको हाथ में भी दिखा दिए, एकदम अच्छे से टूट रहे हैं। ये तैयार है हम छोले। तो हम सबसे पहले अब छोले बनाएंगे, क्योंकि आटे को हमने रेस्ट देना है आधे घंटे तक। मैंने यहाँ पे आधा घंटा ही दिया है। अब हम छोले के लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स लगे हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे दो टमाटर को मैंने मिक्सर में पीस लिया था, दो से तीन उसे मैंने ले लिया है। अब यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज़ प्याज को मिक्सर में पीस लिया था, वो मैंने लिया है। अब यहाँ पे मैंने लिया है दो हरी मिर्ची को टुकड़ों में कट करके, दो इलायची और एक तेज पत्ता, ये तीनों मैंने लिए है। फिर मैंने यहाँ पे लिया है हरा धनिया। हरे धनिया को हमने अच्छे से साफ़ कर लिया था पानी से और इसे टुकड़ों में कट कर लिया था। अब मसालों में मैंने लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर लेने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है नमक, स्वाद के अनुसार लिया है मैंने। फिर मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी लेने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच गरम मसाला और फिर मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अब कढ़ाई में हम डालेंगे तीन से चार चम्मच तेल। तेल गरम हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे एक तेज पत्ता। तेज पत्ता डालने के बाद इसके अंदर डालेंगे दो इलायची।
साबुत इलायची आपको अक्खी इलायची डालनी है और एक चम्मच जीरा। और ये डाल देना है दो हरी मिर्ची को इस तरह से लंबा कट करके। अब इसे आपको थोड़ा सा इस तरह से चलाते हुए पका लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अच्छे से पक चुके हैं। अब इसके अंदर हम डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पे दो मीडियम प्याज थे, उसे हमने कट करके मिक्सर में डाला और अच्छे से पीस लिया है। डालने के बाद इसे अच्छे से हम भुनेंगे। तो इस तरह से चलाते जाइए और इसे भूनते जाइए। ज़्यादा आपको नहीं भूनना है, सिर्फ दो मिनट तक ही आपको इसे चलाते हुए कंटिन्यूसली भूनना है। दो मिनट के बाद इसके अंदर आपको डालना है अदरक लहसुन की पेस्ट। ये एक बड़ा चम्मच आपको डालनी है और फिर से इस तरह से चलाते हुए आपको भूनना है। अदरक लहसुन की पेस्ट से फ्लेवर अच्छा आता है और खुशबू भी बहुत बढ़िया आती है। तो इसे भी आपको दो मिनट तक फिर से भून लेना है। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से भुन चुका है। अब इसके अंदर डाल देंगे टमाटर की प्यूरी। तो यहाँ पे ये तीन टमाटर थे जिसको मैंने मिक्सर में पीस लिया है। प्यूरी डालने के बाद चलाते हुए इसे अच्छे से हम पकाएँगे तीन से चार मिनट तक, ताकि प्याज और थोड़े हमने जो इलायची तेज पत्ता डाले अच्छे से मिल जाए इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसे पका लिया है। अब इसके अंदर डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, सारे मसाले हम डाल रहे हैं, धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब फिर से हम सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे और पकाएंगे इसे, तो ताकि सारे जो मसाले हैं वो अंदर तक जाए और अच्छे से मिल जाए। ऊपर से ये तेल छोड़ने लगे मसाले, तब तक आपको इसे चलाते हुए पकाना है। करीब तीन से चार मिनट ही लगेंगे। तो आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो चुके हैं और मसालों ने अपना तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हाथ में हम कसूरी मेथी लेंगे और इसे इस तरह से मसल कर डालेंगे। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और खुशबू तो लाजवाब। अब अच्छे से चलाते हुए फिर से हम इसे दो मिनट तक सिर्फ पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो मिनट हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। अब इसके अंदर हम डालेंगे हमने जो छोले बनाए थे वो। तो इस तरह से सारे छोले हम डाल देंगे इसके अंदर। थोड़ा सा पानी था छोलों के साथ, हमने वो भी डाल दिया है। इस तरह से डालने के बाद अच्छे से आपको इसे मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और सारे जो मसाले थे वो छोले में बढ़िया तरीके से लग चुके हैं। आपको इसे छोले डालने के बाद तीन से चार मिनट तक लगातार इस तरह से चलाते हुए पकाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से पक चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा और पानी।
छोलों के साथ हमने पानी डाला ही था, फिर से थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से हम मिलाएँगे। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से मसाले उभर के आए हैं, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू भी आ रही है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे गरम मसाला। एक बड़ा चम्मच हमने यहाँ पे गरम मसाला लिया था, वो डालने के बाद इसे अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से ये मिक्स हो चुका है और ये तैयार है। अब इसे हमको ढक के पकाना है। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया मसाले लग चुके हैं छोले के अंदर। अब इसे ढककर आपको धीमी आंच पर पाँच से छः मिनट तक पकाना है। तो इसे ढक दीजिए और इसे पाँच से छः मिनट तक आपको धीमी आंच पर पका लेना है। तो यहाँ पे पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और हमारे छोले बनकर तैयार है। वाह जी वाह, क्या खुशबू आ रही है। और आप देख सकते हैं सारे मसाले एकदम बढ़िया तरीके से घुल चुके हैं। अब हम बनाएंगे भटूरा। छोले हमारे तैयार है। ये आटे को भी हमारा आधा घंटा हो चुका है। मैंने यहाँ पे आधा घंटा ही रखा है, आप चाहे तो इसे एक से दो घंटे रख सकते हैं। ढक्कन को हटा दिया है। अब आटे को इस तरह से पटकना है थोड़ा बहुत, तीन से चार या पाँच से छः बार आपको आटे को इस तरह से पहले हाथ में उठाना है और इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पटकते जाना है, ताकि इससे आटा जो है वो लचीला होगा, एकदम सॉफ्ट वाला। अब क्या करना है, थोड़ा सा हाथ में ऑयल लेना है और इसके इस तरह से पेड़े निकाल देने हैं। अब आप चाहे भटूरा अपनी साइज़ के हिसाब से बड़ा कर सकते हैं या छोटा कर सकते हैं। हमने यहाँ पे मीडियम साइज़ की लोइयाँ निकाले, यानी कि पेड़े निकाल दिए हैं। इसी तरह से हम सारे पेड़े निकाल देंगे इस आटे में से पहले। आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट है ये। पेड़े निकालने के बाद थोड़ा-थोड़ा ऑयल इसके ऊपर लगा देंगे, यानी कि तेल थोड़ा-थोड़ा आपको लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं सारे पेड़े तैयार है। अब ले लीजिए चकला और इसके ऊपर एक पेड़े को इस तरह से रखिए। रखने के बाद थोड़ा सा आपको इस तरह से दबा लेना है और एकदम हल्के हाथ से आपको बेलन लगाना है, ज़्यादा ज़ोर नहीं। और वैसे तो हम रोटियां बनाते हैं तो उठा उठा कर उसे हम बेलते हैं, पर इसे आपको क्या करना है, चकले को इस तरह से पलटते जाना है और इसे बेलते जाना है। भटूरे को आपको उठाकर नहीं बेलना है, एक ही जगह पर रही, रहना चाहिए और चकला घुमाते हुए आपको इसे लंबा बेल देना है। हमने यहाँ पे तेल गरम करने रख दिया था, भटूरा हमारा तैयार है। इस तरह से ध्यान से डालते हुए हम पहले से पलटेंगे नहीं, ऊपर से हम इस तरह से तेल डालेंगे। एकदम बढ़िया तरीके से ये फूलेंगे। अब आप देखेगा तो इस तरह से डाल दिया। अब इसे पलट दीजिए और पलटने के बाद फिर से सेम प्रोसेस, आपको इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा करके ऑयल डालना है। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से हमारा जो ये भटूरा है वो फूल रहा है। इस तरह से पलट पलट कर इसे फ्राई कर लीजिए। तो तैयार है बढ़िया सा हमारा भटूरा। इसी तरह से हमने सारे भटूरे तैयार कर लिए हैं। अब इसे किस तरह से खाया जाए अब मैं आपको बता देती हूँ। तो एक प्लेट ले लीजिए, उसमें डालिए सबसे पहले ये छोले। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, जितने दिखने में बढ़िया है उतने खाने में भी मज़ेदार है।
अब इस तरह से भटूरे रख दीजिए, एकदम बाहर वाली फीलिंग आएगी घर पे बैठे बैठे। भटूरे रखने के बाद इस तरह से हमने इसके साथ रख दिया है प्याज। आप चाहे तो इसके साथ नींबू भी रख सकते हैं और एकदम खट्टा खट्टा अचार, कैरी का अचार रख दीजिए। तो लीजिए तैयार है बढ़िया से छोले भटूरे। देखा एकदम बाहर वाली फीलिंग आ जाए, ऐसे ये छोले भटूरे आज हमने घर पर ही बनाए हैं, तो ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कर फिर मिलती हूँ। Thank you for watching.